अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं Hamza Zeb और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। जनाब आज 29 अक्टूबर है और तकरीबन कोई 9 बजने जा रहे हैं जिस वक्त मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का आज long march जल्दी इख्तिताम पजीर हो गया और उसके बाद सुबह फिर 11 बजे का वक्त दिया गया है long march के लिए। तीसरा दिन होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान बड़े पुरजोश दिखाई दिए। अगर हम पहले दिन की बात करें, दूसरे दिन की बात करें तो इसमें कोई शक नहीं है, कोई दो राय नहीं है, कारकुनान बड़ी तादाद में निकले। फिर एक बड़ी हलचल हमें सियासी बैठक में दिखाई दी जिसमें ये भी चैमगोइयाँ की गई कि जो इस वक्त के मौजूदा वज़ीर आला परवेज़ इलाही हैं, लगता है जिनका ताल्लुक़ काफ लीग से है, वो imran khan के हामी दिखाई नहीं देते। और ये क्या खबर है, ये तफसीलन रखेंगे, फिर आपके साथ ये भी शेयर करेंगे तफसील के। जब वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही साहब से एक साहब ने सवाल किया कि डी जी I S I की गुफ्तगू पर आप क्या कहना चाहेंगे, आपके क्या रिमार्क्स हैं, फिर वो क्या तफसीलात हैं। और फिर वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही साहब ने जो इलेक्शन की तारीख की एक नवीद सुनाई है, मैं समझता हूँ अब देखें कि imran khan का आज दूसरा दिन है long march का और ख़बरें आना शुरू हो चुकी हैं, मुस्बत ख़बरें आना शुरू हो चुकी हैं, जिसमें ये लग रहा है कि imran khan के आज जो ये long march है, imran khan के आगे इम्पोर्टेड हुकूमत अपने घुटने टेकती हुई दिखाई दे रही है। और अब अगर हम कंपैरिजन करें long march का, long march का पहला दिन आप मेरे यूट्यूब चैनल की उन तमाम वीडियोस, उन तमाम शॉर्ट्स से देख सकते हैं जिसके दस दस हज़ार व्यूज़ हैं, लोगों ने कमेंट किए हैं, लाइक किए हैं और फिर शेयरिंग का सिलसिला चलता चला गया। मैंने पहला long march imran khan साहब का जो कल की अगर बात करें तो मैंने उसको कवर किया, बाकायदा तौर पर कवर किया। वहाँ पर लोग मौजूद थे, उनसे बात की, वहाँ पर उनके क्या रिमार्क्स थे, खान साहब को लेकर वो क्या समझते हैं कि खान साहब हकीकी लीडर हैं, हकीकी आज़ादी दिलवा सकते हैं। लोगों ने बड़ा ज़बरदस्त रिस्पॉन्स दिया। उन्होंने कहा कि हम कायदे आज़म के बाद अगर किसी लीडर को मानते हैं तो वो सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन imran khan हैं। उन्होंने कहा हम इंपोर्टेड हुकूमत को नहीं मानते जब तक ये करप्ट माफिया, चोर, डाकू, लुटेरे जो कि हमारे मुल्क पर मुसल्लत होकर बैठ चुके हैं और इनको मुसल्लत एक साजिश के तौर पर किया गया है। फिर एक साहब से जब मैंने सवाल किया कि आपको लगता है कि पाक, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन हैं imran khan, उनके इस long march से इंपोर्टेड हुकूमत जाती हुई दिखाई दे रही है, तो एक साहब ने कहा जी कि उनको जाना ही पड़ेगा, उनके पास लास्ट ऑप्शन ही ये है, या तो उनके पास ऑप्शन ये है कि वो सरेंडर कर दें, या दूसरी ऑप्शन हम उनको ये दे देते हैं कि वो तारीख का ऐलान कर दें, इलेक्शन की नई तारीख का ऐलान करें और फिर उसके बाद इलेक्शन साफ और शफाफ हों और उसके बाद जो भी भारी अक्सरियत से को, कोई भी पार्टी वो आए, कि नून लीग हो या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो, कोई भी आए, फिर उसको हुकूमत मिलनी चाहिए। ये वहाँ पर मौजूद लोगों के रिमार्क्स थे।
फिर लोगों ने कहा जी कि ये वो वाहिद लीडर है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब वो वाहिद लीडर है जो करप्ट नहीं है, जो माफिया नहीं है। एक साहब ने जब इमरान खान साहब से सवाल किया कि खान साहब आप आप वज़ीर आज़म की तनख्वाह तो बहुत कम होती है, बहुत थोड़ी होती है, आप इस तनख्वाह में किस तरह अपने खर्चे करते हैं, आपके पास गाड़ियां भी हैं, बुलेट प्रूफ गाड़ियां हैं, आपकी सिक्योरिटी है, आपको थ्रेट भी मिलते होंगे। इस पर खान साहब ने कहा मैंने मैं जिस दिन सियासत में आया था मैंने उस दिन अपनी ज़ात से खुद से वादा किया था कि जिस दिन मैं सियासत में आऊँगा, मैं इस कौम का लीडर बनूंगा, मैं वज़ीर आज़म बनूंगा पाकिस्तान का, उस दिन मैं सियासत नहीं सियासत में तब तक रहूँगा जब तक मैं बिजनेस नहीं करूंगा। जिस दिन मैंने अपना कोई ज़ाती बिजनेस किया, जिस दिन मैंने अपना कोई ज़ाती कारोबार शुरू किया, तब मैं सियासत छोड़ दूंगा। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब की जानिब से ये जवाब उस साहब को दिया गया। फिर उसके बाद खान साहब ने कहा कि अगर आपको अब भी कोई इबहाम मौजूद है, कोई शकूक शुबहात पाए जाते हैं, तो मेरी वेबसाइट्स पर मेरी तमाम इंफॉर्मेशन सबके सामने है, मैं मेरे तमाम असासे डिक्लेयर हैं। अगर आज आपको लगता है, आपको याद होगा जब पनामा पेपर्स और इस तरह के मामला बने तो कई ऐसे वुज़रा और कई ऐसे सियासी नुमाइंदगान थे जिनकी जिनकी जनाब फॉरेन कंपनी सामने आ गई और मज़ीद मनी लॉन्ड्रिंग भी सामने आई, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन वो वाहिद लीडर हैं जिनकी कोई कंपनी बाहर नज़र नहीं आई। फिर जो है वहाँ पर जो कारकुनान मौजूद थे वो उन्होंने भी कहा, उन्होंने कहा जी कि आप कंपैरिजन कर लें, आप किसी और पार्टी जिस तरह इंपोर्टेड हुकूमत है, अब उनके जो लीडर हैं उन्होंने कहा जी कि मियाँ साहब वहाँ बाहर बैठ के क्या करें, बड़े बब्बर शेर, उनकी बेटी जो मरियम नवाज़ है वो वहाँ बाहर बैठ के क्या कर रही है। तो हुजूर गुजारिश ये है जो वहाँ पर मौजूद कारकुनान थे उन्होंने इल्तिजा की कि आपके मैसेज से, आपके इस वीडियो पैगाम से जो हमारा मैसेज जो है वो अरबाब इख्तियार तक पहुंचा दें, ताकि हमें वो लीडर चाहिए जो पाकिस्तान के हक की बात करते हैं, हकीकी आज़ादी की बात करते हैं, जो इम्पोर्टेड हुकूमत ना हो बल्कि अवाम उसको मुंतखब करे कि हमारे इस मुल्क की लीडरशिप किस सियासी कारकुन के हाथ में होगी, किस लीडर के हाथ में होगी। अब बात करते हैं वज़ीर आला परवेज़ इलाही साहब की जानिब से बड़ी चमगोइयाँ जारी थी जनाब कि वज़ीर आला परवेज़ इलाही जो हैं वो लगता है इमरान खान के हामी नहीं हैं, उनके सपोर्टर नहीं हैं, वो किसी long march में दिखाई नहीं दिए। लेकिन जो बैकडोर की बात की जाती है, जिस तरह मैंने पहली वीडियो में कहा कि खान साहब के पास कुछ कार्ड मौजूद हैं जो लास्ट लास्ट बॉल पे वो कार्ड दिखाएंगे, तो तमाम इम्पोर्टेड हुकूमत के नुमाइंदगान उस आखिरी कार्ड के लिए तैयार रहें। खान साहब ने कहा मेरे पास बहुत सी ऐसी बातें हैं जो मैं अगर करूंगा तो मुल्क ख़तरे में पड़ सकता है, जो कि मैं मुल्क को कमज़ोर नहीं करना चाहता। तो ये वही शख्स, वही लीडर कह सकता है जिसके पास आखिरी कार्ड मौजूद होते हैं। मुझे लगता है खान साहब के पास ऐसे राज हैं, ऐसे कार्ड हैं जो उन्होंने अपने सीने से लगाए हुए हैं, सीने से लगाए बैठे हैं। वज़ीर आला परवेज़ इलाही की जानिब से क्या कहा गया इमरान खान के हक में, वो आपको पढ़कर सुनाते हैं जनाब।
कहा जा रहा है वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही ने कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हुकूमत की किसी कमेटी से बात नहीं करेंगे। यहाँ पर एक चीज़ क्लियर कर लीजिएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन imran khan साहब वो किसी हुकूमती नुमाइंदे से बात करने के लिए तैयार नहीं है, बल्कि हुकूमत की जानिब से बारहा बैकडोर से पेशकश की जा रही है कि हमारे साथ मिलकर मुज़ाकरात करें, कुछ हमारी सुने, हम आपकी सुनेंगे और बिलाखिर इलेक्शन की डेट की तारीख का ऐलान कर देंगे और ये इलेक्शन साफ और शफाफ होंगे। फिर जनाब कहा जा रहा है imran khan वहीं बात करेंगे। ये बड़ा अहम जुमला था वज़ीर आला परवेज़ इलाही का कि imran khan साहब वहीं बात करेंगे ਜਿੱਥੋਂ ਗੱਲ ਮੁੱਕਦੀ ਏ। ये वज़ीर आला परवेज़ इलाही साहब ने पंजाबी में एक जुमला इस्तेमाल किया है कि ਜਿੱਥੋਂ ਗੱਲ ਮੁੱਕਦੀ ਏ। इसका मतलब ये है जहां पर बात ख़त्म होती है, जहां पर हतमी फैसले दिए जाते हैं, जहां पर हतमी फैसले किए जाते हैं, उन लोगों से बात करेंगे ताकि आए बाएं शाएं ना हो। फिर उन्होंने कहा जी कि बातचीत चल रही है। ये बड़ा इंकशाफ उन्होंने किया है वज़ीर आला परवेज़ इलाही साहब ने कि बातचीत चल रही है जनाब, इलेक्शन की तारीख में कामयाबी की किरण नज़र आती हुई दिखाई दे रही है। शायद यही वजह थी कि अपोजिशन ने पहले पेशकश कर दी, उन्हें पता था कि हमें खान साहब के आगे घुटने टेकने पड़ेंगे और उन्होंने कहा कुछ अपनी मनवा लें, कुछ हमारी मनवा लें और इलेक्शन की तारीख का ऐलान कर देते हैं। लेकिन खान साहब ने भी फैसला किया कि जब तक इस्लामाबाद नहीं जाएंगे इनको पावर शो नहीं दिखाया जाएगा कि अवाम क्या चाहती है, हकीकी आज़ादी चाहती है या नहीं चाहती, तब तक मैं बात नहीं करूँगा। कामयाबी की किरण जो है वो तो long march की हमें नज़र आ रही है। कारकुनान बड़ी तादाद में खान साहब के साथ वहाँ पर मौजूद होते हैं सड़कों में, और वो चैनल जो खान साहब के जलसे नहीं दिखा रहे, मैं समझता हूँ कि वो बात एक अलग है, लेकिन सोशल मीडिया का दौर है, सोशल मीडिया पर तमाम लोग देखते होंगे आपको कि खान साहब बड़े हशाश बशाश दिखाई देते हैं, वहाँ पर कारकुनान से ख़िताब भी करते हैं, हल्फ भी लेते हैं। हल्फ अपनी ज़ात से मुतल्लिक नहीं लेते, वो कहते हैं कि पाकिस्तान के आइन कानून के मुताबिक हम काम करेंगे, पाकिस्तान की हिफाजत करेंगे। फिर जनाब मज़ीद कहा गया है वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही की जानिब से कि सियासत का दौर जो है वो गर्मी सर्दी दोनों रहते हैं, हालात दोनों रहते हैं। कहते हैं अगर मौसम गर्म होगा तो कोशिश होगी उसे ठंडा किया जाए। अल्लाह ने ओहदा दिया, अवाम की खिदमत करना चाहता हूँ। imran khan ने एतमाद किया और मुझे वज़ीर आला बनाया। imran khan का शुक्रगुजार हूँ। शरीफों को मुझसे ज़्यादा कोई नहीं जानता। इसलिए कोई शक नहीं है जनाब कि वज़ीर आला परवेज़ इलाही की जानिब से जो मौक़िफ़ अपनाया गया है कि शरीफों को मुझसे ज़्यादा कोई नहीं जानता, वाकई कोई नहीं जानता जनाब, उन्हें कोई नहीं जानता। वो अवाम ने बता दिया कि उन्हें कोई नहीं जानता, उनके कोई हिमायती नहीं है। फिर कहा जा रहा है जनाब कि नवाज शरीफ जब दो तिहाई अक्सरियत से वज़ीर आज़म बने तो आर्मी चीफ से फड्डा शुरू कर दिया और फिर मुख्तलिफ फड्डे होते रहे। फिर जनरल कमर जावेद बाजवा ने बाकी हुकूमतों की तरह imran khan की हुकूमत को भी सपोर्ट किया। ये मैं नहीं कह रहा जनाब, वज़ीर आला परवेज़ इलाही साहब कह रहे हैं। वो उन्होंने कहा जी कि imran khan का बड़ा मसला इलेक्शन की तारीख है, imran khan चाहते हैं इलेक्शन की तारीख दी जाए, कामयाबी की किरण नज़र आ रही है। बातचीत में इलेक्शन की तारीख में कामयाबी की किरण नज़र आई है, कामयाबी की किरण long march के साथ साथ आई है, यानी कि long march imran khan साहब की जानिब से किया गया है, पावर शो दिखाया गया है, जत्थे निकले हैं राना सनाउल्लाह के बकौल, और ये जत्थे वो हैं जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान हैं, ये जत्थे वो हैं जो आम अवाम है, आम शहरी है, मिडिल क्लास बंदा निकला है बाहर, और उन्होंने बताया कि उन्हें हकीकी आज़ादी चाहिए। फिर जनाब उन्होंने कहा जी कि imran khan ने कह दिया था कि जनरल बाजवा का रहना बेहतर है। जनरल कमर जावेद बाजवा ने चीन, सऊदी अरब, कतर जाकर ताल्लुकात बेहतर किए हैं। उन्होंने आखिरी जो जुमला इस्तेमाल किया वज़ीर आला परवेज़ इलाही ने, जिससे तमाम शकूक व शुबहात दूर हो जाते हैं, तमाम जो वो लोग जो imran khan के हक में बात नहीं करते, imran khan के हमायती नहीं हैं, इस मुल्क के हिमायती नहीं हैं, तो उन्होंने कहा जी कि तहरीक इंसाफ के सौ फीसद दिल से दिल मिलाकर चल रहा हूँ। ये बड़ी एक इंटरेस्टिंग बात थी जिसने ये वाज़े तौर पर जाहिर कर दिया है कि वज़ीर आला परवेज़ इलाही imran khan के साथ हैं, साथ थे और साथ इन फ्यूचर भी रहते हुए दिखाई दे रहे हैं। और अब long march अभी इस वक्त इख्तिताम पजीर हो चुका है, नौ बज चुके हैं और ये long march अब सुबह ग्यारह बजे दोबारा इसका सिलसिला शुरू होगा और ये long march इस्लामाबाद की जानिब हमें जाता हुआ दिखाई देगा। इसी के साथ अपनी मेज़बान Hamza Zeb को इजाज़त दें। अल्लाह निगहबान।